Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक ऐसी मिठाई जिसके बिना होली का फेस्टिवल अधूरा है। आज हम बनाने जा रहे हैं मावा और सूजी से बनी बहुत ही टेस्टी सी Gujiya, जो कि बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। Gujiya के लिए कसार या स्टफिंग बनाने के लिए एक पैन में मैंने आधा कप सूजी ली है। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी का यूज़ किया, आप चाहे तो नॉर्मल सूजी को भी मिक्सर में ग्राइंड करके यूज़ कर सकते हैं। तो हमें सूजी को ड्राई रोस्ट करना है जब तक कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से भून लेंगे। हार्डली 5 से 7 मिनट में हमारी सूजी जो है भून के तैयार हो जाती है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक बोल में निकाल लेंगे। और अब हम सेम पैन में यहाँ पर 1 कप मावा ले रहे हैं। ग्राम में देखें तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम मावे का यूज़ किया है। इसे भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता और इसमें से घी रिलीज़ नहीं हो जाता। तो मावा भूनने का रीज़न यहाँ पर यह है कि मावा हम इसलिए भून रहे हैं जिससे कि Gujiya जो है काफ़ी लंबे टाइम तक हम उसे स्टोर कर सके। और दूसरा ये है कि अगर जैसे हम कभी स्टफिंग अगर फ्रिज में रखते हैं तो स्टफिंग की जो है कसार की जो शेल्फ़ लाइफ है वो भी मावे को अगर हम अच्छे से भूनते हैं ना तो शेल्फ़ लाइफ भी इसकी बढ़ जाती है और हमारे जो कसार और Gujiya जल्दी ख़राब नहीं होते। फिर यहाँ पर मैंने एक मिक्सर का जार लिया, इसमें हम डाल देते हैं 2 बड़े चम्मच काजू, साथ ही इसमें हम डालेंगे बादाम। और इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है 1/4 कप डेसिकेटेड कोकोनट। तो यहाँ पर मैंने जो घर का जो नारियल होता है उसे नॉर्मल जो सूखा नारियल उसे मैंने घिस करके लिया है, आप चाहे तो मार्केट का यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम पल्स मोड पर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मावे का जो कलर है वो अच्छे से चेंज हो गया है, घी भी इसमें अच्छे से रिलीज़ हो गया है। तो हम ड्राई फ्रूट वाला जो मिक्सचर हमने जो रेडी किया था ना वो हम इसमें ऐड करेंगे। और इसे क्या करेंगे, हम अच्छे से मिक्स करते हुए सारी चीज़ों को आपस में भून लेंगे, जिससे चीज़ें अच्छे से भून भी जाएंगी और ये आपस में अच्छे से मिल भी जाएगा। तो इसे हम अच्छे से भून लेंगे और ये सारा काम हमें लो फ्लेम पर करना है। फिर यहाँ पर हम डाल देते हैं 1 से 2 बड़े चम्मच किशमिश और फ्लेम को हम यहाँ पर कर देते हैं ऑफ। और इसके बाद यहाँ पर मैंने डाला है इलायची का पाउडर, जिससे कसार का जो एक फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो आधा चम्मच हमने यहाँ पर इलायची पाउडर का यूज़ किया है और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम मावे वाली मिश्रण को सूजी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। और अभी हमें ये इस बात का ध्यान रखना है कि अभी सारी चीज़ें जो है थोड़ी सी गर्म है, तो हमें इसे ठंडा होने का वेट करना है। उसके बाद ही हम इसमें शक्कर ऐड करेंगे, नहीं तो क्या होगा ना, अगर हम गर्म में यूज़ करेंगे तो इसमें से घी रिलीज़ होने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 कप शक्कर का पाउडर लिया है, नॉर्मल घर की पिसी हुई चीनी ली है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर कसार बन के तैयार हो गया है और इसे हम साइड में रख देते हैं। Gujiya बनाने के लिए यहाँ पर हम आटा लगाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक बोल में 1 कप मैदा लिया है और इसके बाद हम इसमें डालेंगे 1 पिंच नमक और साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड किया है 3 बड़े चम्मच घी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने घी जो है वो थोड़ा सा जमा हुआ ऐड किया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम मोयन जो है वो अच्छे से देना है, जिससे कि घी जो है सारे आटों के हर पार्ट में अच्छे से लग जाना चाहिए। फिर हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सख्त सा डो तैयार करेंगे, जैसे हम पूरी के लिए तैयार करते हैं। और इसके बाद हम इसे क्या करेंगे, कवर करके 20 मिनट्स के लिए रख देंगे। फिर इसके बाद हम इसकी Gujiya बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 20 मिनट हो गया है और हम आटे को अच्छे से नीट कर लेते हैं और इसके हम छोटे छोटे से पोर्शन जो है बना के तैयार कर लेंगे। इसमें से हम एक पोर्शन लेंगे, उसे अच्छे से हाथों में चिकना करके एक रोल पिन की हेल्प से हम इसे इवनली बेल लेंगे। तो ध्यान हमें इस बात का रखना है कि जब हम इसे बेलें तो एकदम पतला भी नहीं और ना ही ज़्यादा हमें इसे मोटा रखना है। अदरवाइज़ क्या होगा ना, कई बार जो है चमटेला सा भी हमारा जो है Gujiya बन के तैयार होगा। तो इवनली आप देख सकते हैं मैंने इसे बेल लिया है। और अब हम क्या करेंगे, जो नीचे वाला जो पोर्शन है चकले पे था वो हम क्या करेंगे, ऊपर रखेंगे सांचे के ऊपर और फिर हम सेंटर में यहाँ पर जो है कसार भरेंगे। तो कसार की जो क्वांटिटी है आपके सांचे के ऊपर भी डिपेंड करती है कि आपका सांचा कितने बड़े साइज़ का है। फिर यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ कि चारों तरफ अच्छे से पानी लगा लूँगी, जिससे कि Gujiya जो है जब हम इसे फ्राई करें तो ये बिल्कुल भी फटे ना। और इसे हम अच्छे से क्लोज़ कर लेंगे, एकदम टाइटली हम इसे क्लोज़ करना है, एकदम अच्छे से इसे हम पैक कर लेंगे, जिससे कि Gujiya जो है फटनी बिल्कुल नहीं चाहिए। जितना एक्स्ट्रा पार्ट होगा वो हम आटे में मिक्स कर लेंगे। और जब हम इसे रखेंगे ना तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि एकदम डायरेक्ट फ़ैन की हवा में हमें इसे नहीं रखना है। तो बस इसी तरीके से हम क्या करेंगे, सारी Gujiya को बना के तैयार कर लेंगे। तो अगर आप अकेले हैं तो 4 से 5 आप पूरियों को बेल के रख लीजिए और फिर आप इसे फिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अकेली हूँ तो मैं यही प्रोसेस को फॉलो करूँगी, या तो फिर आप किसी की हेल्प ले सकते हैं तो ये काम जल्दी हो जाता है। नहीं तो Gujiya बनाना काफ़ी मतलब जब हम इसको फिल करते हैं, स्टफिंग भरते हैं, थोड़ा सा जो है टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है। तो बस पानी लगाने का हमें इसमें ज़रूर ध्यान रखना है जब भी हम इसे फिल करें, नहीं तो क्या होगा ना कि हमारा जो फ्राई करते टाइम घी ऑयल है वो ख़राब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से Gujiya बनके तैयार हो गई है और अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर घी भी जो है गर्म हो गया है और यहाँ पर घी हमें एकदम चाहिए मीडियम गरम। तो मीडियम गरम घी में हम गुजियों को डालेंगे। तो एक बार में जितनी Gujiya आ जाए उतनी हम कढ़ाई में ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। तो बस अलटते पलटते हुए हम इसे सेक लेना जब तक कि अच्छे से ये गोल्डन नहीं हो जाती, या आपको जो कलर Gujiya का पसंद है आप उसे उतना तक सेक सकते हैं। तो कई लोग क्या करते हैं ना, एकदम थोड़ी सी उनकी Gujiya वाइट वाइट होती है, किसी की गोल्डन होती है, तो मुझे तो भाई ये कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैं गुजियों को निकाल लेती हूँ और दूसरा बैच भी जो है हमारा सिकने के लिए तैयार है, तो उसे भी हम क्या करेंगे, कढ़ाई में इस तरीके से डालेंगे और सेक लेते हैं। और यहाँ पर जो है घी काफ़ी गर्म हो गया था तो मैंने गैस जो है थोड़ा थोड़ी देर के लिए बंद किया है। वापस से हम इसे चालू करके क्या करेंगे, सारी गुजियों को इसी तरीके से तल लेंगे। एक बैच बनने के लिए 5 से 7 मिनट लगते हैं, Gujiya जो है बन के तैयार हो जाती हैं। तो बस इसे बनाना बहुत आसान है, आप इसे कभी भी बनाइए और इन्जॉय करिए। तो इतने आटे से मेरे यहाँ पर कुछ 12 Gujiya बन के तैयार हुए हैं और जितना भी कसार बचा हुआ है वो मैं क्या करूँगी, फ्रिज में स्टोर करूँगी और जब भी Gujiya बनाने का मन करेगा तब हम आटा लगाएंगे और गर्मा गर्म गुजियों को एंजॉय कर सकते हैं, घर वालों को कभी भी खिला सकते हैं। तो आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।